गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम एक नए वीडियो हाथीगुम्फा अभिलेख को लेकर आपके सामने हाजिर हैं। देखिएगा स्टूडेंट्स, अब तक हमने इतिहास किसे कहते हैं, इतिहास के तीनों भाग, जैन बौद्ध धर्म और आपका महाजनपद काल, वैदिक काल और मौर्य वंश के जो शासक महत्वपूर्ण जो शासक हुए हैं, चंद्रगुप्त मौर्य है, बिंदुसार है, अशोक मौर्य है तथा अशोक के जो भी महत्वपूर्ण अभिलेख, शिलालेख हैं, गुफा अभिलेख हैं, इन सब के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है। तो इन सब की इंफॉर्मेशन आप YouTube channel India old age पे देखिएगा और हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें ताकि इतिहास विषय से संबंधित परीक्षा में आने वाली बातों के बारे में आप जान सकें। तो देखिए, पढ़ते हैं हाथीगुम्फा अभिलेख किस शासक से संबंधित है। खारवेल का हाथीगुम्फा अभिलेख। खारवेल का हाथीगुम्फा अभिलेख उड़ीसा में भेदी वंश के शासक खारवेल द्वारा स्थापित करवाया गया है। इसका काल फर्स्ट बीसी माना गया है। ठीक है, हाथीगुम्फा अभिलेख से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा। यह अभिलेख भारत का पहला प्रशस्ति अभिलेख है। इस अभिलेख में पहली बार महाराजा शब्द का उल्लेख मिलता है। इस अभिलेख के अनुसार खारवेल ने शासन के बारहवें वर्ष पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया और बृहस्पति मित्र नामक शासक को पराजित किया तथा पाटलिपुत्र से जैन तीर्थंकर शीतलनाथ की मूर्ति पुनः कलिंग ले आया, जिसे नंद शासक महापदमनंद कलिंग को जीतकर अपने साथ ले गया था। स्मिथ ने बृहस्पति मित्र की पहचान पुष्यमित्र शुंग से की है। यह अभिलेख ब्राह्मी लिपि में अंकित है। इसमें खारवेल की उपलब्धियों का वर्णन मिलता है। इसी अभिलेख से जानकारी मिलती है कि खारवेल जैन मतानुयायी था और उसके वंश का संस्थापक महामेघवान था। इस अभिलेख के अनुसार खारवेल के ने शासन के पांचवें वर्ष सिंचाई के लिए महापदमनंद द्वारा निर्मित नहर का विस्तार तनसुलि से कलिंग तक करवाया था। उड़ीसा के भुवनेश्वर नामक स्थान से तीन मील दूर उदयगिरि नाम की पहाड़ी है, जिसकी एक गुफा में एक शिलालेख उपलब्ध हुआ है, जो हाथीगुम्फा शिलालेख के नाम से प्रसिद्ध है। इसे कलिंग राज खारवेल ने उत्कीर्ण कराया था। यह लेख प्राकृत भाषा में है और प्राचीन भारतीय इतिहास के लिए, अर्थात प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी के लिए यह लेख बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने हाथीगुम्फा अभिलेख के बारे में महत्वपूर्ण बातें जानी। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि आपको और हमको हमारा भी उत्साह बढ़े और आप लोगों, आप लोग बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो और आप इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।